हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सेना के जवानों के लिए जो है रक्षा मंत्री ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। सेना के जवानों को अब कुछ नई फैसिलिटी मिलेंगी, ना सिर्फ सेना के जवानों के लिए, बेसिकली सेना के जवानों के जो परिवार हैं उनके लिए एक बड़ी घोषणा है। और ये लास्ट वीक फ्राइडे को जो है इसकी घोषणा की गई है। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे क्या है इसमें इम्पोर्टेंट अपडेट। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, देख सकते हैं कि आ, ये शुक्रवार की बात है जहाँ पे रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने जो है कहा है कि देशवासियों के लिए देश को अब कुछ वापस देने का समय है। अब देश जो है देशवासियों के लिए वापस देने का समय है। इसका जो जिक्र जो है अभी एक नई वेबसाइट है माँ भारती, उसके लॉन्च के बाद जो है किया गया था। तो दोस्तों, उसमें जो इम्पोर्टेंट बातें आप देख सकते हैं यहाँ पे शुक्रवार को कहा था कि यह देशवासियों के लिए देश को कुछ वापस देने का समय है, और इसी की वजह से जो है माँ भारती के सपूत M B K S website launch करने के बाद जो है ये बात कही थी। और ये जो वेबसाइट लॉन्च की गई थी इसका मुख्य उद्देश्य था जो है सैनिकों, घायल सैनिकों, शहीदों, उनके परिवारों को जो है उनके परिवारों को जो है हेल्प करने की, मदद करने की। तो आप देख सकते हैं कि शहीदों और घायल सैनिकों के परिवारों की मदद करना हमारा नैतिक और राष्ट्रीय कर्तव्य है, क्योंकि उन्होंने देश के लिए जो किया है हम उसे कभी नहीं चुका सकते। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कि नया एक पहल है, एक ऐतिहासिक फैसला है, जिसके थ्रू जो है जो सैन शहीद सैनिक है, घायल सैनिक है, उनके परिवारों को मदद दी जाएगी। दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी सैनिकों के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.